फ्रेंड्स नमस्कार। यूपीएससी ने फाइनली अपना ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है for the civil services examination 2023। आप यहाँ पे डेट भी देख पा रहे होंगे 1 फरवरी 2023 को। नाउ दो तीन जो बदलाव किया है उस पर हम विशेषकर फोकस करेंगे। इससे पहले जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो नंबर ऑफ वैकेंसीज की हम बात करते हैं। तो आप यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसीज को देख सकते हैं, 1105 ऐसे अप्रॉक्सीमेटली यूपीएससी देता है, क्योंकि नॉर्मली देखा जाता है कि इससे थोड़ा बहुत इंक्रीज हो जाता है। तो ये one of the highest vacancy है पिछले कई सालों में। तो मेरी समझ से ये बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जो लोग भी यूपीएससी 2023 दे रहे हैं उनके लिए। जो इम्पोर्टेंट बदलाव है मैं उसकी बात कर लेता हूं। अप्लाई करने के संबंध में मैंने ओटीआर के बारे में आपको बताया था, वन टाइम रजिस्ट्रेशन प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे अपनी बेसिक डिटेल्स आप डाल देंगे और उसके बाद कोई भी यूपीएससी का आप एग्जामिनेशन देंगे तो वो डिटेल ऑटोमेटिकली पहले से ही फील्ड होके आएगा, तो आपका सिरदर्दी कम रहेगा। Now modification OTR में एक बार अलाउ किया जाता है और इस बार अगर आप कोई मॉडिफाई करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पे डेट भी दिया है 22 फरवरी से लेकर के 28 फरवरी 2023 तक का। मैं शॉर्ट में बता दे रहा हूँ, Telegram से जुड़िए, Telegram पे इसका पीडीएफ हम प्रोवाइड कर देंगे। नाउ एक और महत्वपूर्ण बदलाव किया है कि इस बार, जैसे पिछली बार आपने देखा होगा या उसके पिछली बार भी, कि आप अपने एप्लीकेशन को विड्रॉ कर सकते थे, लेकिन इस बार कहा गया है कि आप अपने एप्लीकेशन को विड्रॉ नहीं कर पाएंगे। इसका मतलब क्या है? ऐसा इसका मतलब क्या ये होगा कि हम अगर अटेम्प्ट, मान लीजिए हमने फॉर्म भरा और हमने अटेम्प्ट नहीं दिया, तो क्या हमारा अटेम्प्ट काउंट होगा? जी नहीं। आगे यूपीएससी ने उसकी भी चर्चा की है, हम बात करेंगे अटेम्प्ट कैसे काउंट होता है। अटेम्प्ट मैं बता ही देता हूं, अटेम्प्ट वैसे काउंट होगा कि आपने फॉर्म भरा और किसी एक पेपर में आप अपीयर हो गए। जैसे सुबह मान लीजिए जीएस वन का पेपर होता है, आप उसमें अपीयर हो जाते हैं, तो फिर आपका वहां पे सिग्नेचर होते ही आपका अटेम्प्ट काउंट कर लिया जाता है। Now last date 21 फरवरी रखी गई है और 6 बजे शाम रखी गई है। कई लोग सोचते हैं कि 12 बजे तक का होगा, नहीं, ऐसा नहीं होगा, 6 बजे शाम तक का है। पेनाल्टी पहले की तरह नेगेटिव मार्किंग है प्रीलिम्स में। ये इन नंबर्स पे आप मतलब ऑफिस आवर्स में 10 से 5 के बीच अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो अच्छी बात यह है कि यूपीएससी फ़ोन उठाता है। जैसे कई सारे लोगों को अपने रिजर्वेशन से संबंधित डाउट होते हैं तो आप लोग उनसे पूछ लेंगे। ये सर्विसेज हैं, आप देख सकते हैं, वैकेंसीज पे हमने बात कर ली मोटा मोटा, ये सब क्राइटेरियाज हैं, उतना डिटेल में आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। Now prelims के ये सेंटर्स हैं, एक बार आप देख लेंगे कि आपका कहाँ से नज़दीक होगा। देखिए पीटी और मेंस के सेंटर दोनों में अंतर होगा, तो ये मेंस के सेंटर कम होते हैं, तो आप देख पा रहे होंगे कि मेंस के ये 24 सेंटर्स हैं और प्रीलिम्स के 79 सेंटर्स हैं, यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो आप देख लीजिएगा जो नज़दीक हो या जहाँ पे, ये फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप कहाँ से दे रहे हैं, ये सुनी सुनाई बातें हैं। प्लान ऑफ एग्जामिनेशन सेम है कि वही प्रीलिम्स में दो पेपर होंगे, मेंस में नौ पेपर होंगे और इंटरव्यू होगा। वेटेज भी सेम रखी गई है। एज लिमिट्स की बात करें तो ये भी सेम है, 21 और 32, 21 साल मिनिमम और 32 साल मैक्सिमम। जनरल कैटेगरी में, ओबीसी में तीन साल का छूट है और एससी एसटी में पाँच साल का छूट है और नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स जो है रिस्ट्रिक्टेड नहीं है। आगे हम अटेम्प्ट्स की चर्चा करेंगे। नाउ जो बत्तीस साल है, यहाँ पे आप देख लेंगे इक्कीस और बत्तीस कि दो अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे के पहले का जन्म नहीं होना चाहिए और एक अगस्त दो हज़ार दो के बाद का जन्म नहीं होना चाहिए, यानी वन अगस्त कट ऑफ डेट है, ये जनरल का है और जिस कैटेगरी में है आप उतना बढ़ा लीजिएगा, ठीक है। नाउ अगर हम बात करें मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का तो वही सेम रखा गया है कि आप ग्रेजुएशन, आपका अंडर ग्रेजुएशन होना चाहिए। अपीयरिंग में भी आप दे सकते हैं। नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स सेम रखे गए हैं, आप देखेंगे तो जनरल का जो अटेम्प्ट है वो छः है, ओबीसी का अटेम्प्ट नौ है, एससी एसटी का अनलिमिटेड, मतलब कि जब तक कि एज पूरा नहीं हो जाता है, और पीडब्ल्यूडी में अलग अलग कैटेगरीज का यहाँ पे अटेम्प्ट्स दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देखिए साफ साफ लिखा गया है कि an attempt at the prelims examination shall be deemed to be an attempt at the civil services examination. अगर आप पीटी में बैठ जाते हैं तो आपका अटेम्प्ट काउंट हो जाएगा। नोट थ्री में लिखा है कि if a candidate actually appears in any one paper in the prelims examination it will be deemed that the candidate has made the same बात है, मतलब एक पेपर में बैठा जो मैंने आपको पहले ही बता दिया। ये अगर आप आईएएस हैं या आईएफएस हैं और सर्विंग हैं तो आपको लिखने का मौका नहीं मिलेगा, बाकी आप किसी सर्विसेज में हैं तो आप पेपर को लिख सकते हैं। फीस सौ रुपये है और बहुत सारी कैटेगरीज में आप देख सकते हैं कि एग्जेम्प्टेड है। तो बेसिकली मोटा मोटा देखेंगे तो वही है, बाकी यहाँ पे सिलेबस वगैरह दिया हुआ है, Telegram पे मैं चीज़ों को प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। लास्ट में मैं इतना कहना चाहूँगा कि this is a golden opportunity और अभी टाइम मैक मतलब four months, almost four months हैं, अब तो उससे भी कम है प्रीलिम्स के लिए। तो डिपेंडिंग कि आपका मेंस का प्रिपरेशन अगर लगता है कि बहुत अच्छा है तो आपको पूरी एनर्जी प्रीलिम्स पे देनी चाहिए। आपको लगता है कि नहीं मेंस भी ठीक नहीं है अभी, तो आपको थोड़ा अभी मेंस पे भी फोकस करना चाहिए। और लगता है कि नहीं दोनों को आपने सही ढंग से पढ़ा है तो बैलेंस तरीके से पढ़ना चाहिए। बट लास्ट टू दो से ढाई महीना है वो मुझे लगता है रिगरसली केवल प्रीलिम्स को देना चाहिए। धन्यवाद।